हाय, ये आपका आरपीएससी का, राजस्थान पब्लिक सर्विस कमीशन का BOTANY का सिलेबस और ये PAPER II का सिलेबस है जो कि इस वक्त मैं इसके लिए वीडियो बना रहा हूँ। आपके हम लोगों ने जो कंटेंट क्रिएट किया है हिंदी का, उसको एक्सप्लेन करने के लिए क्या-क्या चीज़ें हैं उसमें, क्या-क्या नहीं है। कई लोगों को आपकी दूरी की वजह से आप नोट्स नहीं देख पाते, तो नोट्स में एग्जैक्टली आपको दिखा रहा हूँ। पहली लाइन है आपके plant water relation, membrane transport and the translocation of, uh, solute. इसको कुछ यहाँ से शुरू किया है हमने, पूरा का पूरा ये मामला हिंदी में है। ओवरऑल काफ़ी बेसिक सा टॉपिक है, लेकिन इसके साथ हमने एसेंट ऑफ सैप इंक्लूड कर लिया है। ये प्लाज्मोलिसिस, डीप्लाज्मोलिसिस, इम्बाइबिशन और सब कुछ इंग्लिश में बनाने का प्रयास किया है। Absorption of water by, by plant, ये आपके हमारे लिए प्लांट वाटर रिलेशन का हिस्सा है, इसको हमने इसी में इंक्लूड किया है। उसके बाद यहाँ पर अगर हम आगे चलें, ascent of sap and translocation of और ट्रांसलोकेशन ऑफ वाटर, इसमें जनरल इंट्रोडक्शन से लेके बीच बीच में जहाँ तक हो सके कोशिश की हमने जो टर्मिनोलॉजी है उसको अंग्रेजी की ही रखने की, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा अलग हो जाता है अगर उसको संपूर्ण रूप से हिंदी में परिवर्तित कर दिया जाए तो। जो टाइटल्स हैं जैसे evidences in support of the Dickson's theory, इसको हमने जानबूझ के ऐसा नहीं बनाया उसके सपोर्ट में या उसको सहायता देने के लिए, इस तरह की हमने इंग्लिश नहीं बनाई है। ये आपका स्टोमेटल मूवमेंट में हमने ओवरऑल इस तरीके का लिया है पूरा का पूरा डायग्राम, कोशिश की है अच्छे से अच्छे आ जाएं आपके। एंजाइम्स और एंजाइम काइनेटिक्स, टॉपिक बहुत अच्छा है ओवरऑल। इस तरीके का डायग्राम इसमें भी काफ़ी अच्छे अच्छे लिए हैं। मिखेलिस मेंटेन इक्वेशन इस तरीके से एक्सप्लेन किया गया है, क्योंकि आप लोगों का लेवल बहुत बेसिक रखना है तो न्यूमेरिकल वाले पार्ट इसके अंदर इंक्लूड नहीं किए, लेकिन जैसे लाइन वीवर के साथ ये, सॉरी मिखेलिस मेंटेन के साथ लाइन वीवर को भी हमने इंक्लूड किया है, क्योंकि ये जानना जरूरी होता है आप लोगों के लिए। इनहिबिशन का सिर्फ इतना सा इंट्रोडक्शन रखा है, बहुत ज़्यादा कुछ नहीं रखा है इसमें। एलोस्टेरिक, ये एलोस्टेरिक एंजाइम्स, क्योंकि आपके रेगुलेशंस का भी एक शब्द दे रखा है। उसके बाद आपके फोटोसिंथेसिस, यूजुअली साइंटिस्ट पर बेस्ड नाम काफ़ी सारे आते हैं। ये आपका यूनिट PAPER II का यूनिट 3 चल रहा है, ये पूरा का पूरा। उसके बाद एक्सट्रीम बेसिक, इस पर काफ़ी बार क्वेश्चन पूछा जाता है ज़्यादातर एग्जाम्स में, इस पर्टिकुलर लाइन पर, जिसमें ऑर्डर पूछते हैं, हर तरह के एग्जाम्स में आता है। एटीपी सिंथेसिस कैसे हुआ, केल्विन साइकिल। कोशिश ये की है कि सारी की सारी चीज़ें आपके दो जो हमारी बुक्स बनाई हैं उसके अंदर इंक्लूड कर दें। पेपर 1 का भी इसी तरह का एक वीडियो एक दो दिन में आ जाएगा। ये आपके कुछ फैक्ट्स के नाम पर ये चीज़ें हमने एक्सप्लेन की है कि एग्जैक्टली ये व्हाट इज चैनलिंग, लीफ किस तरीके से करती है, बैक्टीरियल फोटोसिंथेसिस को भी इसमें इंक्लूड किया है हमने, क्योंकि फोटोसिंथेसिस का एक हिस्सा होता है। ये आपके आता है nitrogen fixation and cell signalling, उसके बाद लिपिड मेटाबॉलिज्म, लिपिड मेटाबॉलिज्म के अलावा सेल सिग्नलिंग को प्योरली हिंदी में ट्रांसलेट किया है, जहां पर शब्दों को एज यूजुअल हमने <laughs> इंग्लिश रखा है और जो भाषा है वो पूरी की पूरी वो हिंदी है। एक बार इसको अच्छे से पढ़ लीजिएगा, जैसे कि हम पैराक्राइन सिग्नलिंग, पैराक्राइन का मतलब, पैरा का मतलब होता है पास, ये एक प्रकार की सिग्नलिंग है जिसमें टारगेट सेल सिग्नलिंग रिलीज Target cell signal release cells के पास होती हैं, जहाँ से सिग्नल रिलीज होता है, और इसका डायग्राम यहाँ पर बना हुआ है। ऑटोक्राइन सिग्नलिंग किस प्रकार से कार्य करती है उसके मुख्य उदाहरण हमने यहाँ पर ले लिए। चूँकि आपके जो सिलेबस है, जैसे मैं आपको यहाँ सिलेबस पर आ जाऊँ, लाइन नंबर आपकी ये सिग्नल ट्रांसडक्शन, यहाँ पर आपके phospholipid signalling, secondary messenger, two component signalling और यहाँ तक का है, तो हमने इसमें उतना ही जोड़ा है। ये आपके जी प्रोटीन्स की पूरी की पूरी बात हो गई। जी प्रोटीन्स में monomeric G protein, trimeric G protein क्या होता है, signal turn on turn off कैसे होता है, अल्फा एस क्या होता है, पीकेए तक की बात अपने को पता होनी चाहिए। उसके बाद ये अल्फा, फिर आपने लिपिड बेस्ड सिग्नलिंग एक शब्द देखा होगा जो यहाँ पर लिखा हुआ है, फॉस्फोलिपिड सिग्नलिंग। बेसिकली ये आपसे कह रहा है आईपी थ्री बेस्ड सिग्नलिंग क्या होता है। बेसिकली लिपिड बेस्ड सिग्नलिंग का मतलब ये होता है, इसमें हमने सेकेंडरी मैसेंजर में कैल्शियम को इंक्लूड किया है सिर्फ, क्योंकि उससे ज़्यादा कैल्शियम और आईपी थ्री, तो यहाँ पर हमने आ, ये पूरा का पूरा विजन तक का ले लिया है पूरा। टू कंपोनेंट सिग्नलिंग में हमने प्लांट को लिया है, क्योंकि टू कंपोनेंट सिग्नलिंग में मुख्य रूप से इथिलीन का आता है सारा का सारा मामला। ये आईपी थ्री सिग्नलिंग जो कि लिपिड बेस्ड सिग्नलिंग है, और टू कंपोनेंट सिग्नलिंग में आपके ये प्लांट को लिया है मेन तो, क्योंकि आईपी थ्री सिग्नलिंग ये अपने साइटोकाइनिन सिग्नलिंग, उसके अलावा टू कंपोनेंट सिग्नलिंग सिस्टम में हमने बैक्टीरियल सिग्नलिंग को लिया है जो कि आपके सिलेबस में डिफाइन किया हुआ है, उसमें बैक्टीरियल कीमोटैक्सिस की पूरी की पूरी बात होती है। फिर आता है आपका रेस्पिरेशन, जो कि ये अगली यूनिट होती है। इसमें glycolysis, TC, oxidative phosphorylation, glycogen breakdown और interconvergence of the hexose and pentoses. ये जब भी आप शब्द आता है interconversion of hexoses and pentoses, तो इसमें इसका ही मतलब है कि आपको एचएमपी वगैरह सभी कुछ देखना है। बेसिक जो इंट्रोडक्शन है रेस्पिरेशन का, उसको लेने के बाद हमने यहाँ पर शुरुआत की है बेसिक ग्लाइकोलिसिस से। ग्लाइकोलिसिस के बाद आप ये आपका कुरी साइकिल की जो बात हो गई, इधर के बाद ये आपका क्रेब साइकिल और इंटरकन्वर्जेंस, ये हमने टाइटल प्रॉपरली डाल दिया है इस जगह पे, जिससे कि आपको जितना सटीकता से पढ़ना है कि भाई इतना ही पढ़ना है, मैं तो उससे ज़्यादा नहीं पढ़ना है, आप सीधे सीधे उतना ही पढ़िए। ग्लाइकोजन मेटाबॉलिज्म आपके चूंकि डिफाइंड है इसलिए हम हमको यहाँ ऐड करना पड़ा है इस जगह पर ग्लाइकोजन ब्रेकडाउन, यहाँ साफ साफ ये इस बार का सिलेबस है आपके आरपीएससी का। ये हमने इंक्लूड किया ग्लाइकोजन मेटाबॉलिज्म, हिंदी में है पूरा का पूरा, और ये ग्लाइकोजन की पूरी कहानी, पेंटोज फॉस्फेट पाथवे जिसको एचएमपी कहते हैं वो आपका इंक्लूड कर दिया गया है, और ये छोटे मोटे ऑक्सीडेटिव फास्फोरिलेशन। अगली बात शटल सिस्टम हिंदी में, उसके बाद प्लांट हार्मोन्स जो हमारी अगली यूनिट है। अगली यूनिट है आपकी seed dormancy, germination, plant hormone की, ये सारी के सारे ये वाली यूनिट। और इसको हम कुछ यहाँ से देखते हैं। तो हमने थोड़ा इसको जानबूझ के ऑर्डर में डिफाइन कर दिया कि भाई आप ऑर्डर में पढ़िए, सीधे के सीधे जर्मिनेशन से स्टार्ट करेंगे बड़ा अजीब हो जाता है। ये आपका ऑक्सिन, अपने डार्विन, बॉयसन, पॉल और वेंट के एक्सपेरिमेंट्स। उसके बाद सीधे आ जाइए आप ऑक्सिन के ये सारे का सारा प्लांट हार्मोन्स डिफाइन किया है प्रॉपरली। ऑक्सी अपने इथिलीन में यांग साइकिल को आप थोड़ा सा देख के जाएंगे, जो कि ये वाला है Young cycle, abscisic acid, then concept of the photoperiodism and vernalization. बहुत डिटेल में नहीं पढ़ना है हम लोगों को। फाइटोक्रोम और क्रिप्टोक्रोम की जो डिटेल स्टडीज होती हैं जिसमें कि हम पूरा टेजन जिगर पढ़ लेते हैं सी एस आर नेट में, उतना तो अपने को देखना नहीं है। बट स्टिल वीडियोज कोर्स अगर आपने ज्वाइन कर रखा है तो उसमें मैंने इस तरह के वीडियो में डाल रहा हूँ, क्योंकि वीडियो में और जो मेन नोट्स है उसमें थोड़ा सा मैं डिफरेंस रखता हूँ, क्योंकि वीडियो में हमारे पास एक फ्रीडम होती है, मैं जितना चाहूँ बोल सकूँ। नोट्स को मैं थोड़ा लिमिट कर देना पड़ता है कि हाँ भाई, चूँकि आप हमारी सहायता के बिना पढ़ रहे हैं इनको, तो उसलिए secondary metabolites and plant defence, ये बड़े अच्छे नोट्स हैं ये वाले। पूरा का पूरा इसको हमने ट्रांसलेट किया है कई सारे बुक्स से, जो इंग्लिश मीडियम हमारा वर्जन है उसका हमने हिंदी मीडियम इसका वर्जन बनाया है। Plasma membrane, mitochondria, Golgi, ER Golgi, ये सारा का सारा सेल बायोलॉजी वाला पोर्शन जो कि आपकी अगली यूनिट है। और ये आपकी अगली unit ultra structure of prokaryotic cell and the cell membrane structure, और यहाँ तक का, क्योंकि ये अगला सेक्शन तो अगले वाले पार्ट में जाएगा। दो टुकड़े बना दिए थे एक्चुअली, फाइल बहुत बड़ी थी मेरी। ये आपका सेल बायोलॉजी वाला पार्ट। कोशिश की जितना सा क्वेश्चन बनता है हम उतना ही पढ़ें, क्योंकि वैसे तो अथाह होता है, आपको ही पता है कि सेल बायोलॉजी जब आप लोगों ने अगर जिन्होंने C S R NET prepare किया है, पर ये जो हम नोट्स बनाए हैं ये ओवरऑल टिपिकल आरपीएससी के लेवल का है। जो लोग सेट क्वालिफाइड हैं या जिनका पीएचडी कम से कम दस साल पुराना है, ये उन लोगों के लिए। यहाँ से आपका डीएनए शुरू होता है, क्योंकि आपके सिलेबस में क्लियर कट डिफाइंड है what exactly the DNA is. तो यहाँ पर डीएनए शुरू हो जाता है इस तरीके से। ये ग्रिफिथ का एक्सपेरिमेंट, फेमस एक्सपेरिमेंट, ये आपके डीएनए के टाइप्स जो कि आपके यहाँ सिलेबस में अगेन मेंशन्ड है। Structure of the A DNA, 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 replication, damage and repair. Damage का मतलब होता है म्यूटाजेंस, आपको थोड़ा सा क्लियर रखना है। रिपेयर का मतलब सारे के सारे रिपेयर प्रोसेसेस जो भी आपके हैं। आ, यहाँ पर हमने इसको इसी ऑर्डर में रखने का प्रयास किया। ये आपका रेप्लिकेशन, उसके बाद आ जाइए आप अपना रेप्लिकेशन की पूरी कहानी सही ढंग से, क्योंकि एक मात्र टॉपिक है जो हमें डिटेल में पढ़ना है। सही बात तो ये रिपेयर का आपका यहाँ पर कंसेप्ट आ गया। एजेंट्स that damage DNA, बहुत सिंपल सिंपल बातें करनी है। तो मेन मेन चीज़ें आपने यहाँ पर आ, आ, जो म्यूटाजेंस वैसे जेनेटिक्स में भी आएगा, तो इसको यहाँ पर हमने ले लिया है, ठीक है। क्रॉस लिंकिंग कौन से कौन से करवा रहे हैं, उसके बाद Structure of chromosome. Chromosome structure के पीछे आप, क्योंकि न्यूक्लियस का हिस्सा है ये सब कुछ, वहां पर हम चल रहे हैं। उसके बाद नीचे लास्ट में आ जाइए cell cycle, cell division and mitosis. शुरुआत में बेसिक वाला सेल बायोलॉजी सेल साइकिल दिया है जो कि आपके आरपीएससी के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट होता है, और पीछे आते आते तक ये कहानी थोड़ी सी एडवांस कर दी है कुछ इस तरीके से। एनाफेज और इसमें डिफरेंसेस। जेनेटिक्स में इंपॉर्टेंट टर्म्स टू लर्न, क्योंकि मेरा जो मानना है कि आपको जेनेटिक्स बुरी तब लगती है जब आपको टर्म्स नहीं आती। तो पहला जो पेज होता है हमारे नोट्स का, वो ज़्यादातर नोट्स में मैंने, मेरी आदत रही है कि ग्लॉसरी पहले बनाई जाए, शब्द क्या है आप पहले वो समझ लें, लोकस क्या होता है, मल्टीपल एलीलिज्म क्या होता है, हेमिजाइगस क्या होता है, कोडोमिनेंस क्या होता है, तो सभी चीज़ों को सही ढंग से परिभाषित किया है जितना हम कोशिश कर सकते थे। इंग्लिश मीडियम का फ़ायदा आपका ये है क्योंकि आप लोगों ने जब एमएससी की थी तो काफ़ी सारे शब्द आपने अंग्रेजी में ही सीखे थे, और हम लोगों ने भी इसको प्रयास किया है कि इस तरह से अंग्रेजी ही, अंग्रेजी की जब हिंदी बनाई जाए तो जो मूल स्वरूप है वो वैसा का वैसा ही रहे और जो भाषा है सिर्फ उसको बदला जाए, मूल स्वरूप वैसा का वैसा ही है। इंटरेक्शन ऑफ जीन्स, उसके बाद लिंकेज एंड जेनेटिक मैपिंग, ये आपका अगेन हिंदी में। So these are the some of the things इसमें आपका लिंकेज मैपिंग आपके सिलेबस में क्लियरली मेंशन्ड है जैसा कि आप सभी को पता है। और यहाँ पर genetics and prokaryotes, mapping of the bacteriophage genome, bacteriophage genome में मैपिंग का बेसिकली कॉम्प्लीमेंट एनालिसिस के बारे में ये लोग पूछना चाह रहे हैं, genetic transformation, conjugation, transduction in bacteria, cytoplasmic male sterility और ये सारे के सारे टॉपिक्स। इधर की तरफ क्रोमोसोमल एबरेशन वगैरह हमने यहाँ पूरा कर दिया, ठीक है। ये आपका linkage, bacterial genetics, bacterial genetics के बाद आप आ जाइए इसमें, ये आपका जो मैं बैक्टीरियोफाज मैपिंग में मैं बात कर रहा था आपके कि फाज बैक्टीरिया का कैसे इस्तेमाल होता है। क्रोमोसोम बेंडिंग ये आपके एक टॉपिक है। उसके बाद कैरियोटाइप एंड their changes, यहाँ पर जो टॉपिक लिखा हुआ है थोड़ा सा आगे पीछे हम लोग करके रखते हैं। Chromosomal aberration, numerical chromosomal abnormalities, banding pattern मैंने यहाँ डिफाइन कर दिया। स्पेशल क्रोमोसोम मेरा ऊपर आ चुका था। कैरियोटाइप एंड their changes, ये डुप्लीकेशन वगैरह की सारी इवेंट्स, रिंग क्रोमोसोम, उसके बाद mutations, type of point mutations जो हम लोग लेते हैं। आ, ये एक बार फिर केमिकल म्यूटेजेंस की स्टडी है, वहाँ डैमेज वाली जगह पर मैंने डिटेल में नहीं किया था, इसको यहाँ पर किया। बेसिकली म्यूटेजेंस वही होते हैं जो कहीं ना कहीं डायरेक्टली इनडायरेक्टली क्रोमोसोम को प्रभावित करता है, ठीक है। ये सारा मामला चल रहा है आपका हिंदी मीडियम की part one of Hindi medium. उसके बाद मैं जाता हूँ part two of the Hindi medium.
जो कि थोड़ा एक्चुअली मोटी फ़ाइल के हिसाब से किया है। यहाँ आपका मामला शुरू होता है ट्रांसक्रिप्शन से। अगेन सिलेबस में जाएँगे तो सिलेबस में ये आपका यहाँ से शुरू होता है। इसको मैंने रीऑर्डर किया है असल में, जैसे टेक्निक्स को मैं पीछे लेके जा रहा हूँ क्योंकि ये बड़ा हास्यास्पद हो जाता है कि आपका यूनिट की स्टार्ट टेक्निक से हो। तो हमने शुरू किया इसको ट्रांसक्रिप्शन, ट्रांसलेशन, आरएनए प्रोसेसिंग। टेमिनिज्म का मतलब होता है डीएनए से आरएनए, आरएनए से प्रोटीन का बनना। Regulation of gene expression in the prokaryotes, इसमें मूल रूप से आप ऑपेरॉन्स वगैरह के बारे में बात करते हो, ठीक है। तो यहाँ से हमने लिया अब इस चीज को ट्रांसक्रिप्शन। अगेन इसकी भी मैंने शुरुआत बड़े शब्दों से की है क्योंकि मुझे लगता है कि आप लोगों में से बहुत सारे लोगों का मोल बाय बड़ा वीक होता है, तो सिर्फ और सिर्फ शब्द सिखाएँ पहले पेज के ऊपर कि एनहेंसर क्या होता है, प्रमोटर क्या होता है, एक्सप्रेशन क्या होता है, निक ट्रांसलेशन क्या होता है। उसके बाद डिफरेंट टाइप ऑफ आपके बैक्टीरियल या प्रोकैरियोटिक सिस्टम पे बा, बात कर ली। उसके बाद यहाँ पर आ गए हम लोग, यहाँ से आ, कुल मिलाकर कहानी बन गई ये वाली, जिसमें हमने ऑपेरॉन्स के कुछ बेसिक कंसेप्ट्स यहाँ पर डिस्कस किए हैं। ट्रांसक्रिप्शन यूकैरियोट्स आपके सिलेबस में है। उसके बाद regulation of the transcription by RNA polymerase, क्योंकि रेगुलेशन आपके दोनों का है। Operon is again a type of regulation जो कि हमने प्रोकैरियोट्स में किया। यूकैरियोट्स का रेगुलेशन भी इस तरीके का यहाँ पर डिफाइन किया, जिसमें एनहेंसर के बारे में बात की है। Processing of eukaryotic pre mRNA में हमने फाइव प्राइम कैपिंग और थ्री प्राइम पॉलीटेल के बारे में यहाँ पर बात की, स्प्लाइसिंग के बारे में बात की, टी आर एन ए के स्ट्रक्चर, और फाइनली इसमें आ जाता है ट्रांसलेशन, प्रोटीन सिंथेसिस। तो जेनेटिक कोड को कैसे डिक्रिप्ट किया गया वो वाली पूरी कहानी यहाँ पर। जो बेसिक क्वेश्चन बनते हैं, ओआरएफ क्या होता है, अमाइनो एसिड टीआरएनए किस प्रकार से कार्य करता है, प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक राइबोसोम में किस प्रकार से अंतर होता है, और ये संपूर्ण प्रक्रिया जो आपको बताती है कि भैया ट्रांसलेशन कैसे होने वाला है। उसके बाद डीएनए रिकॉम्बिनेशन आपके सिलेबस में एक और जगह पर यहाँ मेंशन्ड है, अगर हम इस जगह पर चले जाएं, जैसे यहाँ पर आएंगे हम, इसमें पॉलीमरेज ये थोड़ा सा ऑर्डर्ड है एक्चुअली, इसलिए थोड़ा सा ये हमारे इसमें आगे पीछे आगे पीछे थोड़ा सा लगेगा ये, ठीक है। कुछ टॉपिक्स ऐसे हैं जो हम इसको फेज टू में आप लोगों को प्रोवाइड कर रहे होंगे, ऐसे टॉपिक्स भी हैं इसमें जिनको अभी हमने पूरी तरह से ट्रांसलेट नहीं किया है, but still you can rely on us कि हम लोग इसको देंगे। ये प्लांट टिश्यू कल्चर प्रॉपरली इसमें uh, सारा का सारा जितने टॉपिक्स हमने एंड करने थे वो सारे कर दिए। इसमें भी एक फेज टू जरूर आएगा, जैसे कुछ टॉपिक्स हमने इसमें भी शायद हो सकता है रह गए हों। ये प्रयास किया है हर चीज को प्रॉपरली डिफाइन करने का। ये आपका आरडीटी यहाँ से शुरू होती है। नेक्स्ट रिकॉम्बिनेंट टेक्नोलॉजी, यहाँ पर रेस्ट्रिक्शन एंजाइम के बारे में संपूर्ण जानकारी, उसके बाद gene cloning principle, technique, construction of the library, इसको हमने एग्जैक्टली इसी हिसाब से लिया जिस हिसाब से यहाँ लिखा हुआ है। सिर्फ एक टॉपिक इसमें अभी इसमें ऐड नहीं है और वो है ये वाला, जो कि अगले वाले फेज में आएगा आपके। This is the plant water relation, ठीक है। ये टाइप ऑफ रेस्ट्रिक्शन एंडोन्यूक्लियेजेस, इसको भी आप जरा देख लें। आ, इसको कुछ पढ़ लेते हैं। रेस्ट्रिक्शन मैपिंग क्या, कुछ शब्द इसमें भी हमने एज यूजुअल ऐड किए हैं, जैसे आइसोशाइजोमर क्या होता है, नियोशाइजोमर, आइसोकोडामर, आइसोशाइजोमर। कुछ मामलों में दो या दो से ज़्यादा एंजाइम आइडेंटिकल साइट की पहचान करते हैं और अलग-अलग सोर्सेज से प्राप्त एंजाइम जब सेम साइट को पहचानते हैं तो वे समान और असमान तरीके से काटते हैं, उनको बोलते हैं आइसोशाइजोमर, समान तरीके से पहचानते हैं। नियोशाइजोमर जो सेम सीक्वेंस को पहचानता है और अलग-अलग तरह से काटता है, तो आइसोशाइजोमर एक ब्रॉड टर्म हो जाती है, ठीक है। और देन आइसोकोडामर जो एंजाइम की सीक्वेंस अलग-अलग पहचानते हैं लेकिन सिरे सेम बनाते हैं, काटते सेम टाइप का है, तो वो हो जाते हैं आपके नियोशाइजोमर्स। हाँ, डीएनए मिथाइल ट्रांसफरेज क्या होता है, उसके बाद क्योंकि क्लोनिंग पर फिर बात शुरू हो जाती है। क्लोनिंग के बाद आपके रेप्लिकेशन, ये सॉरी स्ट्रिंजेंट प्लाज्मिड और रिलैक्स प्लाज्मिड क्या होता है, ये कुछ टेबल्स को हमने इंग्लिश में छोड़ा है क्योंकि उसका पूरा स्वरूप बदल जाता है। वेक्टर्स क्या होते हैं, इसको संपूर्ण रूप से हिंदी में रखा है हमने क्योंकि वेक्टर्स आपके एक महत्वपूर्ण चीज़ है। Vectors for the plant cell, उसके बाद इसमें अलग-अलग तरह के plant vectors, cauliflower mosaic virus, gemini virus के वेक्टर्स। यहाँ पर आगे जाने पर हमने इसको एग्रोबैक्टीरियम ट्यूमिफेशियंस, क्योंकि ट्रांसजेनिक्स आपके हैं, उसको हमने एक्सप्लेन किया है। बीटी वाली कहानी को आगे लिया है, क्या व्हाट एग्जैक्टली बीटी, ट्रांसजेनिक में ये क्राइजीन्स यहाँ पर ले लिया है। डीएनए सीक्वेंसिंग आपके सिलेबस में है, आ, तो डीएनए सीक्वेंसिंग के हमने ये इस तरह के हिंदी वर्जन इसको बनाया है कि सैंपल ए और ओनली जीव कहे जाते हैं सभी प्रकार से। पॉलीमरेज चेन रिएक्शन में आपके डिटेल्स नहीं है, लेकिन दो पॉलीमर, दो बातें इसमें स्टेप को हमने इंक्लूड किया है कि भैया पी पीसीआर होती क्या है और आरटीपीसीआर क्या होती है, क्योंकि दो ही चीज़ें आपके सिलेबस में है। आरटीपीसीआर में मॉलिक्यूलर बीकन, स्कॉर्पियन प्राइमर, ये सभी को इंक्लूड किया है। आरएफएलपी ये कुछ इस तरीके से डिफाइन किया गया है। उसके बाद आ जाइए methods of gene transfer in the plant, अलग-अलग जो टेक्निक्स हैं उनको लिया है। और लास्ट में आपका थोड़ा सा, थोड़ा सा तो नहीं बहुत सारा जो अपना बायोस्टैटिस्टिक्स, ठीक है। So these are the some of the things जो हमने इंक्लूड की है। ये आपका है PAPER II BOTANY का। अगला जो वीडियो आएगा मेरा पेपर 1 का आएगा।